हेलो दोस्तों, आपने बहुत ही शानदार वीडियो पे क्लिक कर दिया। दोस्तों, आप लोगों के लिए बहुत अच्छी खबर लेकर आया हूँ, जो अभी अभी आपका rrb NTPC का दूसरी शिफ्ट का पेपर हुआ है। काफ़ी आसान ये पेपर आ गया है, जैसे हमने उम्मीद किया था उससे भी ज़्यादा आसान पेपर आ गया है। अगर आपने यह वीडियो पूरा देख लिया, हंड्रेड परसेंट आप लोग सिलेक्शन के करीब पहुंच जाओगे, क्योंकि जो भी आपके जीके के, गणित के, रीजनिंग के, जनरल इंटेलिजेंस के जो भी मैं सवाल लेकर आया हूँ, एक एक सवाल को मैं ट्रिक से कराऊंगा। अगर आपने यह वीडियो पूरा देख लिया, आपके छः से सात सवाल अगले पेपर में यहाँ से रिपीट करने वाले हैं। तो गाइज देख लेते हैं जल्दी से सभी सवालों को ट्रिक से कर लेते हैं फटाफट। और दोस्तों सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात, अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, सभी सब्जेक्ट को ट्रिक से पढ़ना चाहते हो, मम्मी पापा का सपना पूरा करना चाहते हो, तो दोस्तों ये नीचे लाल कलर का बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन को ऑल कर लेंगे, ताकि सभी ट्रिक वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको हमारे चैनल examatic study पर आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। तो दोस्तों देख लेते हैं क्या क्या सवाल पूछे गए। पहला सवाल आपके सामने है। पहला सवाल ये था आपका, अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप को किस पुरस्कार के लिए नॉमिनेट किया गया है? तो गाइस इनको किया गया है शांति पुरस्कार के लिए नॉमिनेट। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल ये भी आसान पूछा गया। तो गाइस सवाल क्या पूछा गया, ऑस्ट्रेलियन ओपन टेनिस 2020 के पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? ये जीता है नोवाक जोकोविच ने। देख लेते हैं गाइस अगला सवाल, संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी? तो गाइस ये हुई थी 9 दिसंबर 1946 में। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल ये भी पूछा गया, राजीव गांधी राष्ट्रीय सद्भावना पुरस्कार पर सर्वप्रथम किसे मिला था? तो गाइस ये मिला था मदर टेरेसा को। देख लेते हैं अगला सवाल, विश्व रेडियो दिवस कब मनाया जाता है? तो गाइस ये मनाया जाता है तेरह फरवरी। तेरह फरवरी सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। देखते, देख लेते गाइस अगला प्यारा सवाल, भारत का अंतिम वायसराय कौन था? तो गाइस इनका नाम था लॉर्ड माउंटबेटन। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ सभी प्यारे बच्चे वीडियो को लाइक कर रहे होंगे। मम्मी पापा का सपना पूरा करने के लिए आपने नीचे लाल कलर का बटन दबाकर चैनल को आपने सब्सक्राइब भी कर लिया होगा। कर लेंगे गाइस, आपको दो से तीन सेकंड लगेगी बस। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल ये भी पूछा गया, एंटोमोलॉजी का संबंध किससे है? तो गाइस ये आपका है कीट विज्ञान से। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल ये भी बढ़िया पूछा गया, मंडरेका कप किस खेल से संबंधित है? तो गाइस ये आपका फुटबॉल के खेल से संबंधित है। देख लेते हैं अगला सवाल, ओ एम आर का पूर्ण रूप क्या होता है? तो गाइस ये होता है ऑप्टिकल मार्क रीडर। देख लेते हैं अगला प्यारा सवाल। सभी बच्चे ध्यान से देखेंगे एक एक सवालों को, आराम से मैं कराने जा रहा हूँ। सभी गणित और रीजनिंग को मैं ट्रिक से कराऊंगा। छब्बीस मार्च को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग द्वारा हुआ जी ट्वेंटी सम्मेलन किस देश ने करवाया? ये करवाया सऊदी अरब ने। देख लेते हैं अगला सवाल, एक सवाल ये भी पूछा गया, हुमायूं नामा की रचना किसने की थी? तो गाइस ये की थी गुलबदन बेगम ने। देख लेते हैं अगला सवाल, कंप्यूटर के क्षेत्र में सबसे पहले क्रांति कब आई थी? तो गाइस ये आई थी 1960 में। देख लेते हैं अगला प्यारा सवाल। एक सवाल ये भी बेहतरीन पूछा गया, किस दिन विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस मनाया जाता है? तो गाइस ये मनाया जाता है 15 मार्च को। 15 मार्च इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल ये भी पूछा गया, हाल ही में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद का सचिव किसको नियुक्त किया गया है? तो गाइस ये किया गया है कपिल देव त्रिपाठी को। देख लेते हैं अगला प्यारा सवाल। एक सवाल ये भी पूछा गया, भारतीय रेलवे बोर्ड के नए सीईओ यानी चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर किसको नियुक्त किया गया है? तो गाइस ये किया गया है विनोद कुमार यादव को। देख लेते हैं अगला प्यारा सवाल। दोस्तों ये आपका रीजनिंग का सवाल पूछा गया, इसको मैं लॉजिक से बता देता हूं कैसे करना था, ये मैं आपको बता दे रहा हूं। ब्यूटीफुल का कोड दिया गया है और लीफ का कोड पूछा है। लॉजिक क्या लगेगा? कॉपी पेस्ट मेथड, यहीं से उठाना है, यहीं पर लिख देना है। कैसे करेंगे? एल को क्या लिखा है इसने? एल को लिखा है एम, सॉरी एन, एन लिखा है, एन यहां पर रख देंगे। ई को क्या लिखा है इसने? ई को लिखा है डी, डी यहां पर रख देंगे। ए को क्या लिखा है इसने? ओ, ओ यहां पर रख देंगे। एफ को क्या लिखा है इसने? एफ को क्या लिखा है? एफ को लिखा गया के, के यहां पर रख देंगे। तो दोस्तों यही इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। आगे बढ़ लेते हैं, अगला सवाल भी देख लेते हैं। तो दोस्तों एक सवाल ये भी आसान पूछा गया, इसको लॉजिक से बता रहा हूं। 15 लेखों का लागत मूल्य 10 लेखों के विक्रय मूल्य के बराबर है, लाभ प्रतिशत बताना है। लागत मूल्य का मतलब होता है कॉस्ट प्राइस, विक्रय मूल्य का मतलब होता है सेलिंग प्राइस। तो दोस्तों इस बात से क्या पता चला, पंद्रह पंद्रह चीजों में से इसने 10 को बेच दिया, कितने को इसने बचा लिया? हमें लाभ प्रतिशत निकालना है, कितने को बचा लिया इसने? 5 को। तो दोस्तों 5 यहां पर रख देंगे, कितने को बेचा? 10 को बेच दिया। 100 से गुणा करेंगे क्योंकि यहाँ परसेंटेज निकालना है, 100 से गुणा करके 0 से 0 कट जाएगी, ये आ जाएगा 50%। 50% इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। आप लोग इस तरीके से सवाल करके आ सकते थे। आगे बढ़ लेते गाइस, अगला सवाल भी देख लेते हैं। तो दोस्तों एक सवाल ये भी बेहतरीन पूछा गया, एक टेबल की कीमत 750 रुपये है, 4% के नुकसान पर इसको बेचा जाता है, टेबल के विक्रय मूल्य का पता लगाए। दोस्तों देखो कीमत क्या होती है, कॉस्ट प्राइस, यानी कॉस्ट प्राइस यानी क्रय मूल्य, विक्रय मूल्य होता है सेलिंग प्राइस जो हमें निकालना है। दोस्तों कॉस्ट प्राइस अपने आप में क्या होता है, कॉस्ट प्राइस अपने आप में होता है 100%। 100% की वैल्यू हमें दी गई है 750 रुपये।
ठीक है गाइस, अब देखो ध्यान से देखो एक चीज, चार प्रतिशत का नुकसान हुआ है। ठीक है, अब हमें सेलिंग प्राइस निकालना है, विक्रय मूल्य। तो दोस्तों एक प्रतिशत की वैल्यू यहां से निकालेंगे तो क्या आएगा, जीरो से जीरो कट जाएगी, तो ये आएगा पिछहत्तर बटे दस। तो दोस्तों चार प्रतिशत का नुकसान हुआ है, नुकसान में निकाल लो, दोनों तरफ चार से गुणा कर दो, दो दूनी चार, दो दूनी चार, दो पंजे दस, पाँच से काटेंगे पंद्रह बार। तो दोस्तों पंद्रह में दो की गुणा होगी तो चार प्रतिशत की वैल्यू आ जाएगी तीस रुपये। तो गाइस यहां से क्या पता चला, तीस रुपये का नुकसान आ गया और हमें हमारे पास सात सौ पचास रुपये कॉस्ट प्राइस है, यानी अब हमारा क्रय मूल्य है सात सौ पचास रुपये। जब इसमें से इसको घटाएंगे तो क्या आएगा, सात सौ बीस रुपये। तो दोस्तों सात सौ बीस रुपये आपका सेलिंग प्राइस आ जाएगा, यानी आपका विक्रय मूल्य हो जाएगा, इस जो ये आपकी वस्तु है इसका हो जाएगा सात सौ बीस रुपये, इसका विक्रय मूल्य हो जाएगा, यानी जिसमें इस टेबल को बेचा गया होगा। ठीक है गाइस, सात सौ बीस रुपये सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। आगे बढ़ लेते गाइस, और भी जानकारी ले लेते हैं। तो दोस्तों जो भी बच्चों ने मुझे यहाँ पर सवाल बताए, हंड्रेड परसेंट रियल सवाल मैंने आपको बता दिए। दो हज़ार इक्कीस में मम्मी पापा का सपना पूरा करना चाहते हो, एक सरकारी नौकरी लेना चाहते हो, सभी सब्जेक्ट को ट्रिक से पढ़ना चाहते हो, दोस्तों आपको एक दो सेकंड लगेगी। ये लाल कलर का बटन होता है नीचे की साइड, ये लाल कलर का बटन नीचे होता है, आपको दो से तीन सेकंड लगेगी, इसको दबा लो, सारी ट्रिक आपको यहीं मिल जाया करेगी। बेल आइकन को ऑन कर लो ताकि सभी ट्रिक वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको हमारे चैनल examatic study पर आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। तो दोस्तों वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच। मिलते हैं अगले वीडियो में, अगले पेपर के लिए आपको बेस्ट ऑफ लक। धन्यवाद।